गाइस नमस्कार, मैं आपका दोस्त अमित। स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपके प्यार और आपके रिस्पेक्ट के लिए मेरे स्टूडेंट्स तहे दिल से शुक्रिया। गाइस आज बैचलर ऑफ एजुकेशन एमडीयू के फर्स्ट ईयर का कंटेम्प्रेरी ऑफ एजुकेशन का एग्ज़ाम हुआ और जो हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ थी उसने कितना काम किया और कितने क्वेश्चन उसके अंदर से मिले, आगे आने वाले एग्ज़ाम के अंदर बीएड फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के जो एग्ज़ाम है उनके लिए क्या ज़रूरी न्यूज़ है, इस सब चीज़ों पर हम लोग डिस्कशन करेंगे। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कि अब अब जिन बच्चों ने एग्ज़ाम अपना फर्स्ट दे दिया है और जिन बच्चों का एग्ज़ाम अच्छा नहीं हुआ और जो सेकंड ईयर के बच्चे कल अपना एग्ज़ाम देंगे और फर्स्ट ईयर के जितने भी एग्ज़ाम बचे हुए हैं, तो हमारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो सीरीज़ है वो आज भी हमारे पास अवेलेबल है बहुत रीजनेबल प्राइस पर, जिसमें से आपका 101% जो है पेपर सॉर्ट आउट हो जाएगा एग्ज़ाम के टाइम में। तो बहुत सारे बच्चों ने कॉमेंट्स किया, बहुत सारे बच्चों ने मैसेज किया। इसको लेने के लिए जो हमारा नंबर शो हो रहा है आपका triple nine six zero six zero seven eight five पर हाई का टेक्स्ट करेंगे और पेमेंट के जस्ट बाद वो आपके पीडीएफ आपके मोबाइल पर पहुंच जाएगी और वो पढ़ के जाने, उससे बाहर आपका कुछ नहीं आएगा। तो गाइस आज इस वीडियो में जो बच्चों का आज पहला पेपर था 28 तारीख को कंटेम्प्रेरी ऑफ एजुकेशन का, उसमें से कम से कम 9 क्वेश्चनों में से हमारे 8 क्वेश्चन जो मैंने आपको बताए थे वो क्वेश्चन एज इट इज़ क्या है बच्चों के एग्जाम में मिले और काफ़ी बच्चों ने मुझे जो है कॉन्ग्रेचुलेशन, थैंक्स और बहुत सारी चीज़ें दी हैं, उनके लिए तहे दिल से शुक्रिया और उन सब का सम्मान मैं करता हूं। तो जो क्वेश्चंस पेपर में आज आप लोगों के बीच आया हुआ था, जो हम लोगों ने था, जो मैंने अपनी पीडीएफ में डाला हुआ था और हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और नोट्स के अंदर भी ये वाला क्वेश्चन था कि what do you mean by जो वोके वोकेशनलाइजेशन है उसके कंपोनेंट्स क्या है, ये पूरा इसका एक 16 नंबर में क्वेश्चन आपका बना हुआ था। अगला है जो मॉडर्नाइजेशन है, आधुनिकीकरण है, वो भी 101% क्वेश्चन आपके एग्जाम में गाइज आया है। और जो सेकेंडरी एजुकेशन इंडिया में क्या-क्या है और जो आपका एनपीए है 1968 वाला, ये क्वेश्चन भी एज इट इज आपके क्वेश्चन में आया है और जो पीडीएफ दी थी उसका रिपीट ये क्वेश्चन हुआ है। और बाकी जो आपका है ये मान के चलिए कि जो टेक्नोलॉजी है उसने कैसे, जो टेक्नोलॉजी एम्पावरमेंट है उसने क्या-क्या, और बहुत सारे क्वेश्चंस जो है मान के चलो टोटल 9 क्वेश्चनों में से 8 क्वेश्चन गाइज हमारे as it is PDF important question की आई है। तो आप ये मान के चलिए कि 90 प्लस जो है क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आए हैं और बच्चों ने सारा का सारा पेपर बहुत अच्छा और बहुत सिस्टमेटिक ढंग से लिखा है। अब जिन बच्चों का कल एग्जाम है bachelor of education BEd second year का, उन बच्चों के लिए भी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जिन बच्चों ने ले लिया है तो गाइज वही सिर्फ आपको पढ़ के जाना है जो क्वेश्चंस मैंने बताए हैं। और जिन बच्चों ने अभी परचेज नहीं किया है, चाहे वो सेकंड ईयर के हैं चाहे वो फर्स्ट ईयर के हैं, अगर एक पेपर उनका ख़राब हो गया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बाकी 4 जो एग्जाम है वो बहुत अच्छे नंबर आपको दिला सकते हैं। सिर्फ आपको मेरे व्हाट्सएप पर हाई का टेक्स्ट करना है और एक नॉर्मल सी पेमेंट आपको भेजनी है, उसके बाद वो पीडीएफ आपको मिल जाएगा। तो सेकंड ईयर के बच्चों का 29 को एग्जाम है तो इस एग्ज़ाम की उम्मीद करूँगा कि ये एग्ज़ाम भी बहुत अच्छा आप लोगों का जाएगा और इस एग्ज़ाम की तैयारी भी गाइज आपने अच्छे तरीके से की है। अब बहुत सारे बच्चे ये पूछ रहे हैं कि सर जो आपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए हैं क्या सिर्फ वही पढ़े या अपनी तरफ से भी पढ़ो। देखिए कि जो मैंने क्वेश्चंस आप लोगों के, मैंने और मेरी टीम ने जो क्वेश्चंस बनाए हैं वो तो 101% आपको पढ़ के जाना है। अगर आपको लगता है कि नहीं सर मैं कुछ और एक्स्ट्रा भी लिखना चाहता हूँ और एक्स्ट्रा भी पढ़ना चाहता हूँ, तो पढ़ने की गाइस कोई लिमिट नहीं होती, कोई सीमा नहीं होती, जितना चाहो आप उतना पढ़ सकते हो और उसके हिसाब से आप अपने एग्जाम को लिख सकते हो। पर आपके कम टाइम के अंदर अगर आपके ओवरऑल 70 से 75% नंबर अगर ओवरऑल एग्जाम में अगर आपके बन जाते हैं सेकंड ईयर में, तो ये सबसे अच्छी बात मेरे लिए, मेरी टीम के लिए और मेरे स्टूडेंट जो मेरे पे भरोसा और एक ट्रस्ट फैक्टर के रूप में हम लोग आगे बढ़ते हैं, तो उन बच्चों के लिए बहुत बड़ी एक चीज़ होगी। तो उम्मीद करूंगा गाइज इस छोटी सी वीडियो से आप लोगों को एक मैसेज सिर्फ मैं कन्वे करना चाहता था कि बच्चों के एग्जाम की तैयारी अच्छी चल रही है, अपनी प्रिपरेशन अच्छी कीजिए और अच्छे तरीके से अपने एग्जाम दीजिए। और मैं फिर आपको एक लास्ट चीज़ ज़रूर बताऊंगा कि कोई भी क्वेश्चन, बहुत सारे बच्चे बोले सर मुझे क्वेश्चन आता था आपने जो बताया था बट टाइम नहीं लग पाया, क्योंकि मैंने बताया था कि टाइम मैनेजमेंट आप लोगों को कैसे करना है। मेरी ओल्ड वीडियो में जाके भी आप देख सकते हो कि बीएड के अंदर 3 घंटे का जो टाइम है वो आपको कैसे यूटिलाइज करना है और किस ढंग से आपको क्या है उसकी तैयारी करनी है। तो जिन बच्चों का एक आधा क्वेश्चन रह भी गया है टाइम के कारण, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सेकंड पेपर के अंदर या जो सेकंड ईयर के कल फर्स्ट पेपर है उसमें वो अपने टाइम मैनेजमेंट को अच्छे तरीके से करें। 20 से 25 मिनट सिर्फ एक क्वेश्चन में आपको देना है मैक्सिमम, उसके बाद बिल्कुल उस क्वेश्चन को छोड़ देना है। तो उम्मीद करूंगा कि छोटा सा वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहा है। वीडियो आपको कैसा लगा है please like share and comment, और मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। तो till then bye and take care guys, मुस्कुराते रहना। Thank you so much.